So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Bank of Baroda के बारे में। So guys, Bank of Baroda में अगर देखें तो यहाँ पर स्टॉक में एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे आप तगड़ा टारगेट रख सकते हो। यहाँ पर बिल्कुल टारगेट आपके अचीव हो गए। यहाँ पर अगर देखें आज बैंक, बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मॉर्निंग में अच्छी यहाँ पर बढ़त देखने को मिली। इसने गैप भी सडनली फील किया और एक बड़ा मोमेंटम इसने शिफ्ट कर दिया, बट बाकी बाद में साइडवेज होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर अगर देखें तो बैंकिंग सेक्टर में कुछ स्टॉक्स में एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिली। साथ ही Bank of Baroda में भी हम अच्छी बढ़त एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बट यहाँ पर एक तगड़ा पैटर्न क्रिएट हो रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर स्टॉक में कल एक बड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है। और guys as a long term के बेसिस पे भी हम यहाँ पर टारगेट देखेंगे। साथ ही गाइस हम बात करेंगे यहाँ पर एक ऐसे शेयर के बारे में जो आपको बोनस देगा, यानी यहाँ पर एक शेयर के ऊपर आपको दो शेयर बिल्कुल फ्री मिल सकते हैं। सो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस अब बात करेंगे यहाँ पर Bank of Baroda की। तो गाइस Bank of Baroda अगर देखें तो बैंकिंग सेक्टर में एक शानदार शेयर है और साथ ही अगर मैं कहूँ तो स्टॉक में बड़े मोमेंटम आने वाले हैं। यहाँ पर स्टॉक भले ही अब एक सस्ते प्राइस पे ट्रेड कर रहा होगा, बट यहाँ पर अगर देखें तो पिछले कुछ टाइम में ही स्टॉक ने ये जो यहाँ पर अभी जो ये ट्रेड कर रहा है, जो लेवल पे ट्रेड कर रहा है, इस लेवल को पाने के लिए काफ़ी टाइम से यहाँ पर कोशिशें चली, बट यहाँ पर अगर देखें तो कई बड़े मूव्स हमें Bank of Baroda में देखने को मिला है। सो गाइस साथ ही यहाँ पर अगर बात करें Bank of Baroda में तो स्टॉक ने आज किस पर्टिकुलर लेवल पे क्लोजिंग दी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो one thirty eight point ninety rupees के अराउंड स्टॉक हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। साथ ही गाइस बात करें तो स्टॉक ने अच्छा मोमेंटम बताया है। यहाँ पर अगर देखें तो पिचासी पैसे तक ये शेयर अच्छे तरीके से एक तगड़े तरीके से बढ़ता हुआ हमें नजर आया और हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी ऐसी ही बढ़त हमें देखने को मिले। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक ने शानदार रिटर्न दिया है, 0.62% के हिसाब से ये शेयर बढ़ा है और आगे भी स्टॉक ऐसे ही तगड़े मोमेंटम बता सकता है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक एक सौ उनचालीस रुपये के अराउंड ये यहाँ पर ओपन हुआ था। उसके बाद अगर देखें तो स्टॉक ने एक तगड़ा हाई भी यहाँ पर लगाने की कोशिश करी और यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस हाई में यहाँ पर एक बड़ा मोमेंटम है हमें देखने को नहीं मिला, बस 90 पैसे तक की बढ़त देखने को मिली। यानी अगर देखें तो around and around one rupees के अराउंड गया था और बाद में अगर देखें तो इसने लो भी लगाया एक सौ अड़तीस रुपये चालीस पैसे का, बट यहाँ पर लास्ट में एक अच्छे लेवल पे क्लोजिंग दे दी। साथ ही बात करें गाइस तो यहाँ पर seventy one point eighty three thousand crore का मार्केट कैप वाला शेयर two point zero five percent के हिसाब से डिविडेंड भी देता है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके लेवल्स के।
सो गाइस यहाँ पर अब बात करेंगे इसके लेवल्स के बारे में। तो फाइनली इसके लेवल्स के ऊपर हम आ गए हैं Bank of Baroda के, और यहाँ पर हम बात करेंगे 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर। तो गाइस 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक पैटर्न क्रिएट हो रहा है जिसे हम फॉलिंग वेज पैटर्न कह सकते हैं। फॉलिंग वेज पैटर्न टाइप ही ये पैटर्न है, इसे falling wedge type symmetrical pattern हम कह सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं कुछ इस तरीके का पैटर्न बनाऊँ तो आप समझ गए होंगे, इसे आप कह सकते हो कि ये यहाँ पे जो पैटर्न क्रिएट हो रहा है इसे हम कहते हैं pole and flag type pattern. तो गाइज यहाँ पर pole and flag type pattern भी क्रिएट हो रहा है और यहाँ पर अगर देखें बस यहाँ पर एक ब्रेकआउट भी यहाँ पर मिला है। बस स्टॉक में अगर देखें तो यहाँ से साइडवेज हो गया था, यहाँ से एक अच्छी बढ़त देखने के बाद तो यहाँ पर हो सकता है कि स्टॉक यहाँ से एक बड़ा मूव बता दे अगर बैंक निफ्टी ऊपर की ओर ओपन होता है, कल मार्केट पॉजिटिव होता है। बट यहाँ पर कुछ लूप होल्स भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे ये वाला और यहाँ पर ए वाला। कुछ गैप अप्स यहाँ पर हुए हैं तो उन गैप्स को फिल करना अभी भी बाकी है, तो शेयर नीचे की ओर भी आ सकता है। But as a long term के बेसिस पे आपको इससे बेहतरीन शेयर नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये स्टॉक काफ़ी तगड़ा है गाइस, काफ़ी तगड़ा ये शेयर है। वही बात कर लें तो स्टॉक में बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर आप देखोगे तो आपको कुछ पैटर्न्स यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम है, यहाँ से स्टॉक में रिजेक्शन है, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट है, फिर स्टॉक ऊपर से नीचे आया, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, यहाँ से सपोर्ट लेके फिर से स्टॉक में एक मोमेंटम देखने को मिला। यहाँ पर अगर देखें तो जैसे मैंने बोला था कि यहाँ पर एक शानदार ब्रेकआउट आपको मिल सकता है और ये ब्रेकआउट हमें देखने को मिला भी। एक शानदार ब्रेकआउट के साथ ये स्टॉक हमें ऊपर की ओर जाता हुआ नज़र आया है और हम उम्मीद करते हैं कि और भी बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये जो लेवल्स मैंने आपके साथ शेयर किए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। ये लेवल्स आपको तगड़ा पैसा कमा कर दे सकते हैं। यहाँ से स्टॉक में जो लेवल नज़र आता है एक सौ साठ रुपये का, वही बात करें तो ऊपर और अगर जाए तो गाइस यहाँ पर 160 प्लस भी ये शेयर जाएगा। अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक यहाँ पर दो सौ रुपये के ऊपर भी जा सकता है, दो सौ तीस रुपये के अराउंड। यहाँ पर जो पैटर्न है इसे आप फॉलिंग वेज पैटर्न कहते हैं। यहाँ से स्टॉक बढ़ा था, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर सपोर्ट लिया और यहाँ से ऊपर की ओर ये शेयर जा रहा है गाइस। तो बिल्कुल बड़े लेवल्स यहाँ पर स्टॉक में अचीव यहाँ पर हो होने वाले हैं और बिल्कुल हम पॉजिटिव है गाइस स्टॉक को लेकर आने वाले टाइम में भी। तो यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में सिर्फ ब्रेकआउट की देरी है, ब्रेकआउट अगर मिल जाता है तो यहाँ से बड़े मोमेंटम्स इजी तरीके से यहाँ पर हमें मिलने वाले हैं। सो गाइस बिल्कुल बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर बात करूँ अगर मैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े आप यहाँ पर देख सकते हो, बिल्कुल आपको पॉजिटिव आंकड़े यहाँ पर नज़र आने वाले हैं। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हो कि स्टॉक में 85% के लेवल पे यहाँ पर हमें ओपन होता हुआ यहाँ पर नज़र आया था। बिल्कुल यहाँ पर एक तगड़े लेवल के साथ।
वही बात करें तो 85 परसेंट के अराउंड यहाँ पर जो लोग हैं यहाँ पे बाय करने के लिए कह रहे हैं और सेवन परसेंट जो लोग हैं यहाँ पर होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। और यहाँ पर ओवरऑल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 91 परसेंट लोग यहाँ पर Bank of Baroda में आपको पॉजिटिव नज़र आएंगे और सिर्फ और सिर्फ एट परसेंट लोग ही है जो यहाँ पे स्टॉक में आपको सेल करने के लिए कह रहे हैं। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर जो पॉजिटिव आंकड़े आपको नज़र आ रहे हैं ये आपको आगे भी देखने को मिल सकते हैं और एक अच्छा पैसा आपको कमा कर देने वाले हैं। तो इन लेवल्स का बस आपको ध्यान रखना है। वही बात करें वॉल्यूम की तो कल के कंपैरिजन यानी सॉरी लास्ट ट्रेडिंग सीजन के कंपैरिजन में हमें जो वॉल्यूम देखने को मिला है वो हालांकि यहाँ पर कम है। यहाँ पर तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू है देखने को मिला था लास्ट ट्रेडिंग सीजन, और आज की बात करूँ तो एक करोड़ का ट्रेड वैल्यू है। तो गाइस यहाँ पर वॉल्यूम भले ही कम हो रहे हो बट यहाँ पर स्टॉक क्वालिटी वाला है, जितना सस्ते में मिले आप बाय कर सकते हो। सो गाइस यहाँ पर Bank of Baroda को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली हैं। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट शेयर की जो आपको बोनस देने वाला है। सो गाइस जो हमारा नेक्स्ट स्टॉक होने वाला है उसका नाम है, यहाँ पर मैं कवर नहीं कर पाया, उसका नाम है बी ई एल। यहाँ पर भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड इसका नाम है, शानदार शेयर है। यहाँ पर बात करें तो तीन सौ अड़तीस रुपये पचपन पैसे के अराउंड ये शेयर हमें यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया था। और वही बात करें तो स्टॉक यहाँ पर दस रुपये चालीस पैसे तक के रिटर्न अच्छे दे चुका है थ्री पॉइंट सेवनटीन परसेंट के हिसाब से। वही बढ़ते हैं गाइस आगे, यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक में तो आज वॉल्यूम भी हमें तगड़ा देखने को मिला, लगभग एक करोड़ से ज़्यादा की डिलीवरीज आज शेयर में उठाई गई थी। वही बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक आपको डिविडेंड दे, यहाँ पर सॉरी बोनस दे रहा है टू एच टू वन का, यानी एक शेयर के ऊपर आपको दो शेयर बिल्कुल फ्री मिलने वाले हैं। बिल्कुल यहाँ पर दो शेयर फ्री मिलेंगे। चार अगस्त को यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ था, पंद्रह सितंबर 2022 को इसकी एक्स डेट है और बिल्कुल आपको पंद्रह अगस्त के पहले पहले टू एच टू वन का सॉरी पंद्रह सितंबर के पहले पहले टू एच टू वन का आपको बोनस मिल जाएगा। सो गाइस I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.